फिर ये तीन वाई है और ये माइनस का एक वाई है तो तीन वाई में से एक वाई गया तो तीन में से एक गया बचा दो तो ये हो गया दो वाई फिर ये रा जैड ये रा जैड ये एक जैड प्लस में ये एक जैड माइनस में एक में से एक गया जीरो तो कोई भी नहीं बचा खतम हो गए यह हमार आंसर आ गया 4X प्लस दो वाई अब यह दोनों आसमान में जगे तो इनको जोड़ा नहीं जा सकता या ऐसे कैसे बैठे ले जाएंगे अगला जो क्वेशन है उसमें हमें जोड़ना है XY स्क्वाईर प्लस 4X स्क्वाईर वाई माइनस 7X स्क्वाईर वाई माइनस 3XY स्क्वाईर प्लस 3 अब इसमें हमें क्या जोड़ना है इसमें हमें जोड़ना है X स्क्वाईर वाई प्लस XY स्क्वाईर तो हम लोग क्या करेंगे पूरा का पूरा एक साथ लिख देते है x y square प्लस 4 x square y माइनस 7 x square y माइनस 3 x y square प्लस 3 इसमें जोड़ना है ये तो जोड़ो x square y प्लस x y square अब ढूंडो समान बद x y square x y square और x y square और x y square ये x square प्लस तो x y square x y square x y square तीन मिल गए है मैं अब तीन मिले ये एक माइनस का तीन और ये एक तो एक प्लस एक माइनस 3 ये तो करना हाता है हमें नॉर्मल गडित लगा नहीं एक और एक दो दो में से तीन गए कित्ता बचा माइनस का एक तो हम लोग लिख देंगे यहाँ पे माइनस का एक और एक नहीं भी लिखे तो भी कोई दिक्कत नहीं है बिजी एवेंदेक सांच में लिख दो कौन सा बेंजेंगे ये एकस वाई स्क्वाई का तो ये लिख दिया हमने माइनस का एकस वाई स्क्वाई स्क्वाई फिर अगले वाले के लिए ढूनते हैं ये एकस वाई एकस स्क्वाई ये एकस स्क्वाई ये भी एकस स्क्वाई ये है कितने प्लस की चार ये माइनस साथ ये प्लस का एक बैं गुनांत देखते जाऊ आथ तो आपको मिला 4 माइनस साथ और एक तो 4 में से साथ के रिम माइनस का 3 माइनस के 3 में 1 जोड़ा माइनस का 2 तो आपने लिग दिया यहां पे माइनस का 2 और BGA वेंजक ऐसा कैसा उतार दिया X, SQ, Y अभी कोई बच्चा इसमें यह हो गया, यह हो गया, यह हो गया, यह भी, यह भी यह तीन रह गया अब तीन एक अचर्राशी है और कोई दूसरी अचर्राशी आपको यह दिखने ही रही तो ऐसा का ऐसा तीन नीचे उतार के लिख दो, यह हमारा अंसर आगया तो करना क्या है, समान वेंजक डूड़ने है और उनके जो गुणांक है, सिर्फ उनको जोड़ना है और वेंजक ऐसा का ऐसा लिख देना है इस तरह से हमारे BGA वेंजक जोड़ते है अब हम सीखते हैं इनको गटाना गटाने में भी वही चीज़ है कि समान पर होंगे तब ही गटेंगे अब गटते कैसे इसमें थोड़ आसा एक चेंज है वो क्या है कि जब भी आप किनी दो गंजको को गटाएंगे तो आपको उन्हें ब्रैकेट में लिखना है ठीक है पहला भी और माइनस दूसरा भी फिर आप इस ब्रैकेट को जब खोलेंगे जब आप इस ब्रैकेट को खोलेंगे तो हमें यह पता है कि जब ब्रैकेट बहार होता है और हम लोग ब्रैकेट ओपन करेंगे तो अंदर जो भी निशान होंगे वो सब के निशान बदल जाएंगे अंदर में जिनके पास भी जो भी निशान होगा वो सभी निशान जो हैं वो बदल जाएंगे इसलिए हम लोग ब्रैकेट में लिखते हैं माइनस वालों को ताकी आगे जाके कोई गल्दी ना हो ठीक है तो कैसे यह होता है देखो जब सिंपल है कि 9x में से 5x गटाना है तब तो कोई परक नहीं पढ़ रहा 9 में से 5 के 4 x ऐसा का ऐसा अब हमें जब 6x में से गटाना है या आप रहे से रिपीजिए 6x में से माइनस का 7x गटाना ही तो देखो 6x